Hello friends, welcome in my youtube channel radiology technical. Friends, आज हम radiography के Model Question Paper के बारे में जानेंगे। इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उनके आंसर्स के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए जानते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, which metal is commonly used as target in X-ray tubes. इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि एक्सरे ट्यूब में टारगेट के रूप में कॉमनली किस मेटल का यूज किया जाता है। ऑप्शन ए है lead, option B cobalt, option C radium, option D tungsten. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी टंगस्टन। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह एक्सरे ट्यूब होती है और इसमें यह टंगस्टन का टारगेट यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, वोल्टेज ऑफ सेपलाइट एज, मतलब डार्क रूम में सेपलाइट कितने वोल्टेज की होती है। ऑप्शन ए है 20, option B 50, option C 15, option D 100 voltage. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 15 वोल्टेज। यह डायग्राम जो आप देख रहे हैं यह सेपलाइट होती है और इसमें जो बल्ब यूज किया जाता है वह 15 वोल्टेज का होता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, 10 day rule is applicable in, मतलब निम्नलिखित में से 10 डे का रूल कहाँ एप्लीकेबल होता है। ऑप्शन ए है HSG, option B MRI, option C Doppler, option D USG. तो इसका राइट आंसर है option number A HSG. HSG का मतलब हिस्टेरोसल्पिंगोग्राफी होता है। क्वेश्चन नंबर 4 है, which of the following is the largest gland in human body, मतलब ह्यूमन बॉडी में लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सी होती है। ऑप्शन ए है thymus, option B kidney, option C liver, option D pancreas. इसका राइट आंसर है option number C liver. Human body में यह सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड होती है। क्वेश्चन नंबर 5 है, व्हाट इज एक्सरे, मतलब एक्सरे क्या है। ऑप्शन ए है stream of electrons, option B है stream of positively charged particles, option C electromagnetic radiation of high frequency, option D stream of uncharged particles.
तो इसका राइट आंसर है option number C, electromagnetic radiation of high frequency. मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की हाई फ्रीक्वेंसी ही एक्सरे होती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, swimmer's view is taken for which region? मतलब स्विमर्स व्यू किस रीजन के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए है cervicothoracic region, option B thoraco lumbar region, option C shoulder, option D scapula region. तो इसका राइट आंसर है option number A, cervicothoracic region. यह डायग्राम में जो पोजीशन आप देख रहे हैं यह स्विमर्स व्यू की पोजीशन होती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, step absent in automatic processor. मतलब ऑटोमेटिक प्रोसेसर में कौन सा स्टेप एब्सेंट होता है? ऑप्शन ए है fixing, option B rinsing, option C washing, option D drying. तो इसका राइट आंसर है option number B, rinsing. Automatic processor में निम्नलिखित स्टेप होते हैं। फर्स्ट है डेवलपिंग, सेकंड है फिक्सिंग, थर्ड है वॉशिंग, फोर है ड्राइंग। इसमें रिंजिंग वाला स्टेप नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर एट है, an explain of ball and socket joint is. मतलब निम्नलिखित में से कौन सा जॉइंट बॉल और सॉकेट जॉइंट का एग्जाम्पल है? ऑप्शन ए है radio ulnar joint, option B elbow and knee joint, option C shoulder and hip joint, option D temporal mandibular joint. तो इसका राइट आंसर है option number C, shoulder and hip joint. इस प्रकार के जॉइंट बॉल और सॉकेट टाइप के होते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, high resolution CT seen in most commonly used for evaluation of the. मतलब हाई रेजोल्यूशन सीटी स्कैन का सबसे अधिक यूज किसके लिए किया जाता है? ऑप्शन ए है ब्रेन, ऑप्शन बी है लंग, ऑप्शन सी है मीडियास्टाइनम, ऑप्शन डी है पैनक्रियाज। तो इसका राइट आंसर है option number B, lung. High resolution CT को एचआरसीटी भी कहा जाता है। एचआरसीटी रेगुलर चेस्ट सीटी की तुलना में लंग्स की अधिक सटीक क्रॉस सेक्शन इमेज देता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, sialogram is used to study. मतलब साइलोग्राम किसकी स्टडी के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए है blood vessel, option B spinal cord, option C small intestine, option D salivary glands.
तो इसका राइट आंसर है option number D salivary glands. इसमें सलाइवरी ग्लैंड्स की डक्ट को देखा जाता है। क्वेश्चन नंबर 11 है xiphisternal joint is at the level of, मतलब जिफी स्टर्नल जॉइंट किस लेवल पर होता है? ऑप्शन ए है 6 thoracic vertebra, option B 9 thoracic vertebra, option C 1 lumbar vertebra, option D third lumbar vertebra. तो इसका राइट आंसर है option number B ninth thoracic vertebra पर। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह जिफी स्टर्नल जॉइंट होता है और यह नाइन्थ थोरेसिक वर्टिब्रा के लेवल पर होता है। क्वेश्चन नंबर 12 है which of the following is the main use of filtration, मतलब निम्नलिखित में से फिल्ट्रेशन का मेन यूज कौन सा है? ऑप्शन ए है reduce patient dose, option B remove scattered radiation, option C reduce operators dose, option D reduce image noise. तो इसका राइट आंसर है option number A reduce patient dose. Filtration का मेन यूज यही होता है कि वह पेशेंट डोज को कम करता है। फिल्ट्रेशन विंडो और पेशेंट के बीच एक्सरे बीम में रखी एक मेटल की सीट होती है, जिसका यूज एक्सरे बीम के लो एनर्जी वाले एक्सरे फोटोन को रिमूव करने के लिए किया जाता है। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह फिल्टर एक्सरे ट्यूब की विंडो और पेशेंट के बीच में लगा होता है। क्वेश्चन नंबर 13 है what is the melting point of tungsten, मतलब टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है? ऑप्शन ए है 1400 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन बी 2400 degree Celsius, option C 3400 degree Celsius, option D 4400 degree Celsius. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 3400 degree Celsius. Question number 14 है the relationship of the actual and effective focal spot size is called as, मतलब एक्चुअल और इफेक्टिव फोकल स्पॉट साइज को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए है thermionic emission, option B isotropic emission, option C space charge, option D line focus principle. तो इसका राइट आंसर है option number D line focus principle. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि एक्चुअल फोकल स्पॉट की साइज से जो इफेक्टिव फोकल स्पॉट साइज बनती है इसे लाइन फोकस प्रिंसिपल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है ग्रिड आर प्लेस्ड बिटवीन, मतलब निम्नलिखित में से ग्रिड किसके बीच में रखा जाता है? ऑप्शन ए है X-ray source and patient, option B patient and cassette, option D detector and TFT, option D detector and CCD.
तो इसका राइट आंसर है option number B, patient and cassette. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह जो ग्रिड होती है यह पेशेंट और इस रिसेप्टर के बीच में लगी होती है। फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा यहीं कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।